दोस्तो अगर आप पाकिस्तानी हो तो पाकिस्तान सिंदबाद भारती हो तो जए हिंद नीचे कॉमेंट कर दें नीज वीडियो को लायक शेयर जरूर करें और चैनल सब्सक्राइब कर ली शुक्रिया मारूफ अनकर परसन और सहाफी एक रारूलहसन की दूसरी शादी के हवाले से इस वक्त सोशल मीडिया पर हंगामा सा बरपा है ताहम अब उन्होंने खामोशी तोड़ते हुए बाजिया पेखाम जारी कर दिया है रफसिलात के मताबिख तिक रारूलहसन ने अपनी दूसरी शादी के हवाले से सोशल मीडिया पर हंगामा बरपा देखा तो उन्होंने खामोशी तोड़ते हुए वीडियो पेखाम जारी कर दिया है जिसमें उनका कहना है कि मेरे बहुत सारी दोस्तों का ख्याल था कि मुझे अवामी सतह पर इस पर बात नहीं करनी चाहिए लेकिन मेरा ये मानना है मेरे पास जो कुछ भी है सब आपका दिया हुआ है मुझे आपको अपना समझते हुए अपना सब कुछ शेयर करना चाहिए पिछले दो दिन में अचानब ब्रेकिंग यूज साई है कि मेरी दूसरी शादी हो गई है इस मुआमले का आखास साथ साल पहले हुआ था पांच साल पहले निकाह हुआ और पहले दिन से ही तमाम चीजे सब के सामने है जब निकाह हुआ तो तब बहुत सारे लोग मुझे जानते हैं भी नहीं थे और सरय आमभीले सरह से अवामे मखबूर नहीं था और इस वक्त इंतिहाई साधी सी तकरीदी वो हो गई आप में से कोई भी नहीं जानता कि दूसरी शादी के नहालात में हुई और मैं ये नहीं बता सकता क्यूंकि इसमें किसी और की भी इसज़त नफस मौझोध है इसमें खानूनी और शर्वी तोर पर कुछ गलत नहीं हुआ जब कि मेरी पहली बीबी के इलम में सब कुछ है मैंने कुछ नहीं चुपाया, मेरी पहली बीबी की रजामंदी से सब हुआ आपके लिए ये नई चीज है लेकिन इन पाँच सालों मैंने तमाम को खुश रखने की कोशिश की है एक रारुलहसन का कहना था कि ताहन हलात ये हैं कि अगर में यहां मौजूद नहीं होता तो मेरी दोनों बेगमात एक दूसरे से मिलती हैं एक दूसरे के साथ इशाये पर भी जाती हैं और एक दूसरे को तोहफ़े भी देती हैं जबकि अगर मुल्क से बाहर जाए तो दूसरे के लिए तोहफ़ा भी खरेती हैं अपके लिए ये मानना मुश्किल है क्यूंकि आप उसे अपने हाला तो वाकियात में रखकर सोच रहे हैं क्यूंकि हमारे मुआश्रे में शायद ये गाली बन गई क्यूंकि हमने 800 साल एक हिंदू मुआश्रे में गुजारे हैं, हिंदू विम्मा शरे में उसे बुरा समझता जाता है आप बुरा समझते हैं इसका ये मतलब नहीं है कि ये बुरी बात है इस तरह दो लोग खुश रहते हैं तो दोस्तों आपके क्या राय है नीचे कम दच करें लिस्ट हमारी वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर लायक करें और हमारा चैनल सबस्क्राइब करके शु